वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फते प्यारे बच्चेओं, हुन समा है शबद सर्वन करन्दा अज असी दसमे पाशा गुरु गोबिन सिंग जी दी बानी तब पर साथ स्वये विच्चों नोमा स्वया सर्वन करांगे जिन प्रेम कियो तिन ही प्रभ पायो इस स्वये विच्च गुरु साव जी ने समझाया है की पंक्ती है शदी की साच कहों सुन ले हो सबे जिन प्रेम कियो तिन ही प्रभ पायो गुरु साव फुर्मांदेहन की असी सारे जाने त्याननाल सुन लवो मैं साच कहन दा हां, साच कहों, सुन ले हो सबे, मैं साच कह रहे हैं, सारे त्यान नाल सुनो, की कह रहे हैं, जिन प्रेम कियो, तिन ही प्रपायो, जिसने परमात्मा नाल प्यार किता है, उसनों ही परमात्मा दी प्राप्ति अंदी है, ते परमात्मा नाल प्यार करना की है, परमातमा देजीवानल प्यार करना पहली पक्ती दे विछ गुरु शाब इसके अन्ल कहाँ पयो जो रोच्जों भी राहे बैठ रहे व बक तयाण लगायो कहाँ पयो मतलब की उया रोच्जण, लोचन मिन्ज अख्छा मुूंद के मतलब मेट्के आए बगले वाली समाधी तो बच्चे पता है कि बगला किस तरह करता है बगला इक वाइट कलरदा हों। यह शपड़ थे खढ़ हों। थे ख़डा हं। ते अध्ध करके तो ख़ड़ी, कोई रख भुषड़ी थे नेड़ी नेड़ी हों। तो फटा फटो नो खालन दा है गुरु साब केंदे कि ते एद्धा ना हुवे पी असी अख्छा बंद करके बैठे रही है ते मन दे विच होर विकार चल दे रहे हैं ते एद्धा दे त्यान लगान दा कोई फाइदा नहीं कहां पयो जो दो लोचन मुंद के बैठ रहे हो ब अंद्रों मन पुर्मातमानाल नहीं जुड़िया था अगली पंक्ति विच पुर्मान दे हन नात फिरयो लिये साथ समुंदरन लोग गयो पर लोग गवायो नात मतलम नो हना लिये मतलम तक नात फिरयो लिये साथ समुंदरन साथ समुंदर ते लोग गयो पर लोग गवायो जे कोई मुनुख सत्ता समुंद्रा तक सारे तीर्थां दे इश्नान करदा फिर्दा है ता समझ लो उसने सब ए लोक तां गवाया ही है नाल पर लोक मतलब परमातमादी पक्ति ना करन करके उसने अगले जनम दे सुखांतों वियो वांजिया रहेगा मतलब उदा कोई फैदा नहीं है अधा मतलब एकि तीर्था दे नहांडा कोई भी फाइदा नहीं है जे कर मान परमातमादी नाल नहीं जुड़े आता बाड अगली पंक्ति आं बास कियो विख्यान सो बैठके ऐसे ही ऐसे सो बैश्बितायो बास मतलब निवास बिख्यान से वो मतलब विश्या जा मंदे कमाना जिस हाँजी, बिख्यान सो मतलब माडे कमादे विच ऐसे ही ऐसे मतलब ऐह में ही ब्यार्थ ही उमर बैस बितायो मतलब सारी उमर लंगा ली जिस मनुख ने विशे विकारां मतलब मंदे कम्मा दे चस्किया नाल ही संगत किती ते मंदे कम्मा दे मंदे स्वाद ही लेंदा रिया माडे कम्मा दे ता एधा मतलब पि उन्हें अपनी सारी उमर वियर्थ ही गवाली बास कियो विख्यान सो बैठके ऐसे ही ऐसे सो बैस बितायो सारी उमर वियर्थीक वालन्दा है ते एदा एंड ते गुरुजाव ने कंक्लूड किता है कि साच कहों सुन ले हो सबे जिन प्रेम कियो तिन ही प्रभ पायो पी सारे जाने ते आननल सुनो मैं साच कहनदा हाँ पी जिसने प्रमात्मा नाल प्यार किता है उसनों ही प्रमात्मा दी प्राप्ति हम दी है ते प्रमात्मा नाल प्यार करना पाव उसते जीवा नाल प्यार करना वाई गुर्जी का खाल्चा वाई गुर्जी की फते आओ हून इस शबदा मिलके गाइन करें